हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल cg gyan पर। दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे हम 50 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि होगा हिंदी से, जो कि आपके छत्तीसगढ़ प्री बीएड और डीएड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, सौंदर्य और प्रेम के कवि कहे जाते हैं। दिया गया ऑप्शन सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, रामधारी सिंह दिनकर। सौंदर्य और प्रेम के कवि कहे जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद को ही सौंदर्य और प्रेम के कवि कहे जाते हैं। इनकी प्रमुख रचना जो है वो कामायनी है, याद रखिएगा। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। जयशंकर प्रसाद की जो प्रमुख रचना है वो कामायनी है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। पाठशाला शब्द है, पाठशाला शब्द है आपको बताना है, विदेशी शब्द है, यौगिक शब्द है, योग रूढ़ है या रूढ़ है। तो देखिए दोस्तों, पाठशाला जो शब्द है वो शब्द है यौगिक। दो शब्दों से मिलकर बना है पाठ और शाला, मतलब पाठ के लिए शाला, जहाँ पढ़ाया जाता हो तो यौगिक शब्द है, याद रखिएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। दिया गया है, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, पेड़ पर मैना बैठी है, निर्दयी व्यक्ति से मित्रता नहीं करनी चाहिए, मोहित गेहूं पिसवाने चक्की पर गया है। बताइए दोस्तों, अशुद्ध वाक्य का चयन करना है आपको, कौन सा है? तो देखिए, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, ये जो है अशुद्ध वाक्य है। उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, तो देखिए यहाँ पर रहेगा, ये जो शुद्ध वाक्य इसका रहेगा वो रहेगा उसके घर के पास मिठाई की दुकान है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। इनमें से पगड़ी कौन सा शब्द है? आपको बताना है, तद्भव है, तत्सम है, देशज है या विदेशज है। देखिए दोस्तों, तद्भव मतलब जो हिंदी का शुद्ध रूप है वो माना जाता है, और तत्सम आप इसे समझ लीजिए संस्कृत को। तद्भव जो हिंदी है और तत्सम जो संस्कृत है, तो इस तरह से आप इसे याद रखिएगा। तो इनमें से पगड़ी कौन सा शब्द है? तो देखिए दोस्तों, पगड़ी जो शब्द है वो देशज है। गांव देहात में बोले जा, बोले जाने वाला जो है शब्द है पगड़ी, तो याद रखिएगा देशज शब्द है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, आप बीती में कौन सा समास है? आप बीती में कौन सा समास है? तो देखिए तत्पुरुष समास रहेगा इसका राइट आंसर, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। आपको अगर हिंदी की संपूर्ण मतलब जानकारी चाहिए, नियम से सहित, नियम सहित समास और स्वर का मतलब जो संधि है उसका, तो आप ज़रूर प्लेलिस्ट पर जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। दो वीडियो अपलोड है, उसमें संपूर्ण जानकारी उसमें बताई गई है। तो देखिए आप बीती में कौन सा समास है, तो तत्पुरुष समास है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न दोस्तों। और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहता है उसे ज़रूर नोट कीजिएगा, क्योंकि जैसे अब यहाँ पर हमने देखा आप बीती में कौन सा समास है, तो एक क्वेश्चन जो है वो पूछा जा चुका है और कई बार एग्जाम में, तो इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, तो इसे जरूर याद रखिएगा। तत्पुरुष समास है तो इसे याद ही कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नांकित एक निम्नांकित शब्द मतलब एक शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है, निम्नलिखित शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है, इसमें बताना है कि इसमें उपसर्ग नहीं लगा है। उपसर्ग मतलब आगे, प्रभाव, पराजय, अपवाद, ओढ़ना। बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखिए उपसर्ग शब्द नहीं लगा है तो ऑप्शन डी जो रहेगा ओढ़ना में नहीं लगा है। इसमें जो प्र है वो उपसर्ग है, अप अप जो है इसमें उपसर्ग है और इसमें पर ये जो है उपसर्ग है, लेकिन इसमें उपसर्ग नहीं लगा है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रबंध काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं? प्रबंध काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं? तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दो, दो भेद बताए गए हैं, याद रखिएगा। अंकित ने गाना गाया होगा वाक्य किस काल में है? अनिश्चित काल में, भूतकाल में, भविष्य काल में, वर्तमान काल में। बताइए दोस्तों, अंकित ने गाना गाया होगा। तो देखिए दोस्तों गाया होगा, गाया होगा ये क्वेश्चन में है तो ये भूतकाल में है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। उनसठ है, अपादान कारक का परसर्ग है, परसर्ग है, अपादान कारक का परसर्ग है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा से, से। जब भी याद करते हैं हम संप्रदान के लिए अपादान से, तो अपादान से जो शब्द होता है तो उसमें जो से होता है उसका अर्थ होता है अलग करना, अलग होना। तो अपादान जब भी पूछा जाएगा अपादान कारक का परसर्ग, तो याद रखिएगा से इसका राइट आंसर रहेगा, से, अपादान से, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंची किस भाषा का शब्द है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये जो है पूछा जाता है। कैंची जो है किस भाषा का शब्द है? पुर्तगाली का, अरबी का, फारसी का या तुर्की का? बताइए दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, कैंची किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन ए पुर्तगाली का, पुर्तगाली का शब्द है कैंची, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा आधा तीतर आधा बटेर मुहावरे का सही अर्थ है? आधी आधी चीज़ों को मिलाकर एक करना, सुमेल चीज़ों को बटोरना, आधी आधी चीज़ों को साथ रखना, बेमेल चीज़ों का सम्मिश्रण। बताइए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बेमेल चीज़ों का सम्मिश्रण। मतलब पांच कप है और पांच प्लेट है, तो इनको मिलाकर दस, तो पांच इसमें से तो कप है और पांच प्लेट है, मतलब बेमेल है, तो मतलब बेमेल चीज़ों का मिश्रण। यहीं से मतलब आधा तीतर है और आधा बटेर है, तो बेमेल चीज़ों का सम्मिश्रण। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। लक्ष्य शब्द के दो अर्थ हैं, कौन कौन से आपको बताना है दोस्तों। लक्ष्य शब्द के अर्थ: सही उद्देश्य, गति, चाल, नाम, बल, उद्देश्य, निशाना। बताइए दोस्तों लक्ष्य। तो देखिए लक्ष्य के दो अर्थ होते हैं, एक होता है एक उद्देश्य, एक उद्देश्य के लक्ष्य मानते हैं हम, और एक निशाना को लक्ष्य मानते हैं। तो इसको ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। एक वाक्य में उत्तर देना है दोस्तों। अगला प्रश्न तिरसठ, इंद्रियों को वश में रखने वाला का एक शब्द क्या होगा? इंद्रियजीत, इंद्रजीत, इंद्रदेव, इंद्रियाजीत। बताइए दोस्तों तिरसठ का राइट आंसर क्या होगा? तो तिरसठ का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए इंद्रियजीत। इंद्रियों को वश में रखने वाला एक शब्द क्या होगा? इंद्रियजीत। अगला प्रश्न है, श वर्ण का उच्चारण स्थान है। आपको बताना है स वर्ण का उच्चारण स्थान है तालु, दंत्य, मूर्धा या कंठ। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तालु। तालु ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। जीभ के ऊपर का भाग उसे तालु बोलते हैं, दंत दांत कंठ है, और मूर्धा जीभ के पीछे का भाग। गायक शब्द के सही संधि विच्छेद पर सही का निशान लगाएं। गायक शब्द के सही संधि विच्छेद पर सही का निशान लगाएं। दिया गया है ग प्लस यक, ग प्लस अक, ग प्लस आयक, ग प्लस यक। बताइए दोस्तों गायक शब्द का संधि विच्छेद। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ग प्लस अक।
गायक शब्द का संधि विच्छेद गय प्लस अक, यहाँ पर आ रहा है ऐ और अक, अ, तो ए प्लस अ किसमें होता है? तो अयादि संधि में होता है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इसके संपूर्ण जानकारी के लिए आप जो है वो प्लेलिस्ट में जो वीडियो अपलोड है उसे जाकर जरूर देख लीजिएगा, वहीं से आपको इसमें पता चलेगा। निम्नलिखित में से निश्चयवाचक सर्वनाम है आप, यह, कोई, कहाँ। बताइए दोस्तों, निश्चयवाचक जो निश्चित हो, जैसे हम किसी को आप बोलते हैं तो आप कितने के लिए भी हो सकता है, कोई मतलब पता ही नहीं कौन है, कहाँ इसका भी कोई जानकारी नहीं, लेकिन यह हम जब किसी चीज़ को बताकर बोलते हैं यह, तो निश्चय हो जाता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, निश्चयवाचक जो सर्वनाम है यह रहेगा। अगला प्रश्न है, हिंदी के प्रमुख ललित निबंधकार हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हजारी प्रसाद द्विवेदी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, याद रखिएगा। अड़सठ बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मन में उत्पन्न होने वाले अस्थिर मनोविकारों को क्या कहते हैं? विभाव, संचारी भाव, अनुभाव या आलंबन। बताइए दोस्तों, मन में उत्पन्न होने वाले अस्थिर मनोविकारों को क्या कहते हैं? तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा संचारी भाव। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नोट जरूर कीजिएगा। अगला प्रश्न है, अधिमानता में प्रयुक्त उपसर्ग बताएं। उपसर्ग मतलब जो शब्द के आगे लगता है, तो ये तो रहेगा नहीं, ये प्रत्यय है जो पीछे लगता है ता, ये कट, ये ऑप्शन अ, अधि और अध दिया गया है। बताइए दोस्तों, अध भी नहीं रहेगा, अधि और आ इन दोनों में से रहेगा। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, अधि, अधि प्लस मानता, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। सत्तर प्रश्न है, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ने का कार्य कौन करता है? क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक या विस्मयादि बोधक। बताइए दोस्तों। तो देखिए वाक्य, जो वाक्य के अंश है और वाक्य है उसको जोड़ने का कार्य करते हैं समुच्चय बोधक अवयव, समुच्चय बोधक अवयव। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास ही काल, अली कली ही सो बिंध्यो आगे कौन हवाल। पंक्ति में अलंकार है, श्लेष अलंकार है, उत्प्रेक्षा, रूपक या अन्योक्ति। बताइए दोस्तों। नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास ही काल, अली कली ही सो बंध्यो आगे कौन हवाल। तो देखिए दोस्तों, इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अन्योक्ति, अन्योक्ति।
मतलब इस अन्योक्ति अलंकार उसको बोलते हैं जिसमें उपमान के माध्यम से उपमेय का वर्णन हो, उपमान के माध्यम से उपमेय का वर्णन हो और जिसमें उपमान अप्रस्तुत हो, मतलब उपस्थित न हो और उपमेय प्रस्तुत हो, तो उसे बोलते हैं अन्योक्ति। याद रखिएगा, अन्योक्ति अलंकार उसे बोलते हैं जिसमें उपमान के माध्यम से उपमेय का वर्णन हो। उपमान इसमें अप्रस्तुत होता है और उपमेय जो होता है प्रस्तुत होता है। तो नहीं पराग नहीं मधुर मधुर नहीं विकास ही काल, अली कली से ही बिंधो आगे कौन हवाल, इसमें है अन्योक्ति अलंकार, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? कवियत्री, उपयुक्त, इतिहास, ऐतिहासिक, अभिव्यक्ति। बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उपयुक्त। उपयुक्त मतलब जो ऊपर दिया गया है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बाकी ये सब अशुद्ध शब्द हैं, इसमें ए रहेगा ऐतिहासिक में, अभिव्यक्ति में आधा हुआ रह जाता है, याद रखिएगा। जो चिन्ह दिया गया है वो किसका चिन्ह है आपको बताना है, विस्मयादिबोधक का, उद्धरण का, लाघव का या विवरण का। बताइए दोस्तों। तो देखिए जो ये चिन्ह है वो है विस्मयादिबोधक, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, यशोदा शब्द में कौन सी संधि है? गुण संधि है, विसर्ग संधि है, व्यंजन संधि है, स्वर संधि है। बताइए दोस्तों। तो देखिए यशोदा का अगर हम संधि विच्छेद करें तो होता है यशः प्लस दा, तो ये हो जाता है यशोदा। तो जो विसर्ग का आप याद रखिएगा, विसर्ग जो है वो एक बिंदु से होता है, बिंदु से इसे पहचाना जाता है। अगर आप ऐसा देकर आपको ये पूछा जाए कि ये इसमें कौन सी संधि है तो याद रखिएगा विसर्ग संधि है। तो यशोदा का अगर संधि विच्छेद करें तो वही आता है, तो विसर्ग संधि इसका राइट आंसर होगा, चौहत्तर का बी। निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द कौन सा है? चौपाई है, विज्ञान है, राजपुत्र है या सरल है? बताइए दोस्तों। तो देखिए सरल जो है रूढ़ शब्द है, रूढ़ शब्द है, यौगिक नहीं है, याद रखिएगा। सरल मतलब एक ही शब्द। देखिए यहाँ पर चौपाई मतलब जिसका चार पैर हो, राजपुत्र राजा का पुत्र, विज्ञान मतलब विशेष ज्ञान। लेकिन सरल को अगर संधि विच्छेद करना तो ये नहीं होगा, ये एक ही शब्द है, इसे तोड़ा नहीं जा सकता, सप्रस रल नहीं कर सकते, इसका कोई सार्थक अर्थ नहीं है रल का, याद रखिएगा। तो ये जो शब्द है वो रूढ़ शब्द है, लेकिन हम इसको तोड़ सकते हैं। चौपाई चार प्लस पाई मतलब चार पैर वाला, राजपुत्र राजा का पुत्र, विज्ञान वी प्लस ज्ञान, मतलब इसका एक विशेष अर्थ होता है, वो यौगिक होता है, याद रखिएगा। लेकिन रूढ़ शब्द अकेला होता है, तो सरल जो शब्द है वो रूढ़ है, याद रखिएगा।
श्रव्य काव्य के अंतर्गत आते हैं। श्रव्य काव्य मतलब सुनने वाला, केवल सुना जा सके। कहानी और कविता, नाटक और प्रहसन, प्रहसन और कहानी, नाटक और व्यंग। बताइए दोस्तों। तो देखिए हम किसको सुनते हैं? तो कहानी और कविता। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, बंधन किसका प्रतीक है? बंधन किसका प्रतीक है? असमानता का, अकेलेपन का, स्वाधीनता का या गुलामी का? तो देखिए जो बंधन है वो गुलामी का प्रतीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। समुद्र में लगने वाली आग के लिए एक शब्द क्या होगा? जठराग्नि, वनाग्नि, दवाग्नि या बड़वाग्नि? बताइए दोस्तों। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा बड़वाग्नि। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। जठराग्नि पेट की, पेट की आ, मतलब पेट में लगने वाली आग इसको माना जाता है। वनाग्नि वनों में, दवाग्नि ये भी वनों के लिए है। काव्य के शोभा कारक धर्म किसे माना जाता है? अगला प्रश्न है, काव्य के शोभा कारक धर्म किसे माना जाता है? तो देखिए काव्य के शोभा बढ़ाने वाला जो अंग होता है वो अलंकार है, है ना। उन्यासी के डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। रात में विचरण करने वाला निशाचर, वनचर, तम तमचर या निशाकर? बताइए दोस्तों। तो देखिए रात में विचरण जो करता है उसे बोला जाता है निशाचर, रात में चरने वाला। पसार शब्द है देशज है, विदेशज है, तद्भव है या तत्सम है? बताइए दोस्तों। तो देखिए पसार जो शब्द है वो संस्कृत शब्द है, अर्थात तत्सम। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अवसर का लाभ उठाना मुहावरे का सही अर्थ है। अंगारों पर पैर रखना, फूले न समाना, बहती गंगा में हाथ धोना, आकाश पताल एक करना। बताइए दोस्तों। देखिए आसान सा इसका आंसर है, अवसर का लाभ उठाना मतलब बहती गंगा में हाथ धोना। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, खंड काव्य में किसका वर्णन होता है? दिया गया है मानव जीवन के वृहद एवं व्यापक पक्ष का चित्रण, मानव जीवन के एक भाग का चित्रण, मानव जीवन के सूक्ष्म पक्ष का चित्रण, मानवेतर जीवन के संपूर्ण पक्ष का चित्रण। तो खंड काव्य में किसका जिक्र होता है दोस्तों बताइएगा। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मानव जीवन के एक भाग का चित्रण होता है, इसी कारण इसे खंड काव्य बोला जाता है, याद रखिएगा। जो महाकाव्य है उसमें पूरा जो जीवन का वर्णन होता है, लेकिन जो खंड काव्य है उसमें केवल जीवन के एक भाग का चित्रण किया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, वीर रस का स्थायी भाव क्या होगा? तो देखिए वीर, वीर रस का जो स्थायी भाव होता है वह होता है उत्साह। तो चौरासी का डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ऑप्शन बी, सॉरी, पृथ्वीराज की आंखें किस विधा की रचना है? पृथ्वीराज की आंखें किस विधा की रचना है आपको बताना है। ये एकांकी है कि कहानी है कि उपन्यास है कि नाटक है? पृथ्वीराज की आंखें किस विधा की रचना है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एकांकी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा, पचासी का ए। अगला प्रश्न है, भावुक शब्द उदाहरण है आयादि स्वर का, दीर्घ स्वर का, गुण स्वर का या वृद्धि स्वर संधि का? आपको बताना है। आया भावुक, इसमें पहला शब्द अगर भा से देखें तो आ है और प्लस उक मतलब ऊ है, तो कौन सा होगा इसका? इसका हो जाएगा ऑप्शन ए आयादि, आयादि स्वर संधि है, याद रखिएगा भावुक में। सतासी, तुमने जो शब्द है वो कैसा शब्द है आपको बताना है। प्रथम पुरुष है, अन्य पुरुष है, मध्यम पुरुष है या उत्तम पुरुष है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्यम पुरुष है। जो तुमने है वो मध्यम पुरुष है। इस पर एक मैं वीडियो बना दूंगा, पुरुष, मध्यम पुरुष, प्रथम पुरुष, अन्य पुरुष जैसे, इस पर आपको वहाँ पर से आप जाकर इसे पढ़ लीजिएगा अच्छे से, तो उसमें आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। ये मध्यम पुरुष है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? प्रत्यय मतलब जो पीछे लगा हो, इक, ई, आ या ई, बताइए। तो देखिए अनुज को हमें बनाना है स्त्रीवाचक, तो हो जाता है इसमें कौन सा लगता है, तो आ, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा? अनुजा, अनुज से अनुजा, अनुजा जो है स्त्रीवाचक शब्द है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास किसकी रचना है? तो देखिए जो प्रिय प्रवास है वो है अयोध्या सिंह उपाध्याय, जिसे हरिऔध, हरिऔध बोला जाता है, उनकी रचना है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखिए नब्बे प्रश्न, ये क्वेश्चन जो प्री बी एड में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है मिश्र वाक्य से संबंधित। निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। अरे वह उत्तीर्ण हो गया, इसमें विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा है, ये नहीं होगा, इसे पहले ही काट दीजिए आप। ऑप्शन बी है जब अनीता गाएगी तब सुजाता नाचेगी। सी है लड़के ने अपना दोष मान लिया। मैं चाहता हूँ और मैं कार्य करूँगा, मैं चाहता हूँ और मैं कार्य करूँगा।
तो देखिए लड़के ने अपना दोष मान लिया, सरल वाक्य है ये, तो ये भी नहीं रहेगा। पहला नहीं रहेगा विस्मयादिबोधक, ऑप्शन सी लड़के ने अपना दोष मान लिया भी नहीं रहेगा। मैं चाहता हूँ और मैं कार्य करूँगा, तो ये संयुक्त वाक्य है, ऑप्शन डी भी नहीं रहेगा। मिश्र वाक्य कौन सा है? तो जब अनीता गाएगी तब सुजाता नाचेगी। एक जो मुख्य वाक्य है उससे जुड़ा हुआ दूसरा उपवाक्य हो, उपवाक्य हो, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है मिश्र वाक्य का। इक्यानवे प्रश्न है, अंजलि बहुत थोड़ा भोजन करती है, वाक्य में क्रिया विशेषण है, करती है, बहुत, भोजन या अंजलि। बताइए इनमें से कौन सा क्रिया विशेषण है? देखिए दोस्तों क्रिया विशेषण वो होता है जो क्रिया की विशेषता बताता है, क्रिया की, क्रिया की विशेषता बताता है। तो यहाँ पर क्रिया क्या है? थोड़ा भोजन। तो थोड़ा भोजन की जो विशेषता कौन सा शब्द बता रहा है? तो देखिए बहुत बता रहा है, बहुत थोड़ा, मतलब इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को बोलते हैं क्रिया विशेषण। तो क्रिया यहाँ पर है थोड़ा भोजन और इसकी विशेषता बता रहा है बहुत, तो इसका राइट आंसर है बहुत। निन्यानवे के फेर में पड़ना मुहावरे का अर्थ है अनुभवहीन होना, किसी कार्य को पूरा न करना, धन संग्रह की चिंता में पड़ना, वास्तविकता से भिन्न स्थिति। बताइए दोस्तों। तो देखिए बयानवे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, धन संग्रह की चिंता में पड़ना। निन्यानवे के फेर में पढ़ना इसका राइट आंसर होगा, धन की संग्रह की चिंता में पढ़ना। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिए बयानवे नंबर। भाव और मनोविकार किसकी रचना है आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल के, याद रखिएगा रामचंद्र शुक्ल की रचना है भाव और मनोविकार। विशेषण जिसकी विशेषता बताता है वह क्या कहलाता है? सर्वनामिक विशेषण, प्रविशेषण, विशेष्य, परिमाणवाचक विशेषण। बताइए दोस्तों। तो देखिए विशेषण जिसकी विशेषता बताता है उसे हम बोलते हैं विशेष्य, याद रखिएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चपला का पर्यायवाची शब्द भगिनी, कंजूस, ज्वाला, दामिनी। बताइए दोस्तों। तो देखिए चपला का जो है पर्यायवाची शब्द होगा दामिनी। दामिनी मतलब चमक, बिजली, तड़ित, याद रखिएगा। चपला का पर्यायवाची शब्द है दामिनी, एक होगा चमक, तड़ित, बिजली, जिसे हम छत्तीसगढ़ी में गरजना बोलते हैं, वो भी रहेगा, जो उसका लाइट आता है वो। ऋतु का विलोम शब्द है सीधा, सॉरी रिजु का विलोम शब्द है सीधा, वक्र, सरल, त्रिकोण। बताइए दोस्तों। तो देखिए रिजु का विलोम शब्द है वक्र, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे नोट जरूर कीजिएगा। रिजु का विलोम शब्द है वक्र। उद्यत का विलोम शब्द है, उद्यत का दिया गया है विनीत, अवनति, विनय, अनुदार। बताइए दोस्तों संतानवे का राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए उद्यत का होता है विनीत, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।
छह माही में कौन सा समास है? छह माही, देखिए आपको बता रहा है महीना मतलब छह, छह माह। तो ऐसा कौन सा समास है जिसमें अंकों से होता है, जिसमें अंक अगर बता दिया जाए सामने, मतलब वो इतने कितने दिन का है, तो कौन सा समास होता है? तो देखिए वो होता है द्विगु, द्विगु, याद रखिएगा। तो अंठानवे का ए राइट आंसर होगा। सप्त ऋषि, सात ऋषि, वो भी द्विगु होगा। पंच परमेश्वर, पांच परमेश्वर, जो संख्या बताता है याद रखिएगा, वो द्विगु समास होता है। अगला प्रश्न है, वैधशाला शब्द है अयौगिक, ऋण, यौगिक, योग ऋण। बताइए दोस्तों। तो देखिए वैधशाला जो है यौगिक शब्द है। वैद्य, वैधशाला मतलब वैधशाला, वैद्य के उपचार के लिए जो शाला होती है वो उसे बताया गया है। तो वैद्य के लिए शाला, इलाज के लिए एक स्थान, तो यौगिक शब्द है, दो शब्दों से मिलकर बना है और इसका इसका एक सार्थक अर्थ होता है, लेकिन रूढ़ में नहीं होता, याद रखिएगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है लास्ट इस वीडियो का, दिगंबर शब्द का संधि विच्छेद है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिक प्लस अंबर, दिक प्लस अंबर, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। और कौन सा संधि होगा? व्यंजन संधि होगा, याद रखिएगा व्यंजन संधि होगा। इसमें दिक, इसमें लास्ट में भी आ, आ रहा है और प्लस आगे उसमें दूसरा शब्द में भी आ, आ रहा है। तो दिगंबर का जो राइट आंसर होगा, संधि विच्छेद होगा, वो दिक प्लस अंबर होगा। अगर आप संधि के अगर पूरा नियम को पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूर प्लेलिस्ट नंबर जाकर देखिएगा, वहाँ पर बताया गया है कि कैसे क जो है कौन सा शब्द में बदल जाता है। तो देखिए आधा का जो होता है वो सामने में स्वर आने से जो है ग में बदल जाता है। तो ऐसा ऐसा नियम है, तो आप इसको देखकर जान जाएंगे। तो दिगंबर जो है उसका संधि विच्छेद दिक प्लस अंबर हो जाएगा, जो ग है वो आधा क में परिवर्तित हो जाएगा। और जब ऐसा शब्द दिया जाएगा तो आप, आपको संधि करिए बोला जाएगा अगर क्वेश्चन में, तो आपको ऐसा ऐसा आएगा इसका राइट आंसर। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट प्रश्न हिंदी के 50 प्रश्न, जो कि आपकी छत्तीसगढ़ प्री बीएड और डीएड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यही क्वेश्चन आएगा ये हम नहीं कह सकते, लेकिन एक तरीका है कि किस प्रकार से क्वेश्चन बनता है, क्योंकि हिंदी में नियम होता है और कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जिसको याद करना पड़ता है, जैसे तत्सम है, तद्भव है, ऐसे क्वेश्चन है उसको याद करना पड़ता है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, पर्यायवाची शब्द, इसको याद करना पड़ता है, लेकिन कुछ नियम से बनता है, जैसे समास है, संधि है, तो इनके लिए नियम लगता है। तो ये थे इंपॉर्टेंट प्रश्न, 50 प्रश्न हिंदी के। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।